नमस्कार दोस्तों, kws classes में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं बात करने वाला हूं B.sc first year के फिजिक्स के फर्स्ट पेपर यानी कि मैकेनिक्स यांत्रिकी की। इसके मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपको बताने वाला हूं, क्योंकि जैसा कि आपको पता है केमिस्ट्री के तो मैंने कुछ बता दिए थे, अब फिजिक्स की बारी है। अब यहाँ पर सबसे पहली बात आती है कि इसका जो एग्जाम पैटर्न है वो अगर वो समझ में आ गया तो आपको मोस्ट क्वेश्चंस खुद ब खुद समझ में आ जाएंगे क्या करना है आपको एग्जाम में। सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट चीज है एग्जाम में जाकर आपको करना क्या है। देखिए केमिस्ट्री में जैसे पांच यूनिट हुआ करती थी, पांच क्वेश्चन आते थे, करने होते थे, वैसा यहां पर नहीं है। यहां पर ओनली चार यूनिट है। आपको पता है सभी को, यहां पर केवल चार यूनिट है और क्वेश्चन आते हैं पांच। चार यूनिट होती है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ, लेकिन क्वेश्चन कितने आते हैं? पांच। अब देखो जो पहला क्वेश्चन आता है वो बिल्कुल कंपलसरी है, अनिवार्य है। ये जो पहला क्वेश्चन है ये आपके पास चारों यूनिटों में से मिलाकर आता है। मान लीजिए दो क्वेश्चन इसमें से दे दिए, दो इसमें से दे दिए, छोटे छोटे क्वेश्चन आते हैं, एक एक नंबर के क्वेश्चन आते हैं, डेढ़ डेढ़ नंबर के क्वेश्चन आते हैं। तो ये वाला पार्ट तो आप तभी कर सकते हो जब आपने डीपली पढ़ा हुआ हो, नहीं तो नहीं कर सकते। तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर होता है तो सही है, लेकिन अभी आगे मैं आपको बताऊंगा ये वाला पार्ट कैसे करना है। अब बात यहां पर आती है कि ये बाकी की बाकी के जो क्वेश्चन है उनका क्या करना है। पहला क्वेश्चन तो जो है वो अभी आप छोड़ दीजिए, क्योंकि पहला क्वेश्चन सारी यूनिटों को मिलाकर आता है। पहला क्वेश्चन अगर आपको कंप्लीट करना है तो आपको ये सारी यूनिट पढ़नी पड़ेगी। क्लियर है? अब हम बात करते हैं दूसरे क्वेश्चन की बात करते हैं, तीसरे की बात करते हैं, चौथे की करते हैं और पांचवे की करते हैं। जो दूसरा क्वेश्चन है वो आता है फर्स्ट यूनिट में से, तीसरा क्वेश्चन आता है वो आता है सेकंड यूनिट में से, चौथा क्वेश्चन आता है वो आता है थर्ड यूनिट में से और पांचवा क्वेश्चन आता है फोर्थ यूनिट में से। क्लियर है? पता लग गया क्वेश्चन कहां कहां से आते हैं। अब सबसे पहले हमको अटैक करना है बड़े वाले क्वेश्चन पे, जिनमें नंबर आपको मिलने वाले हैं, जो आपके मार्क्स बढ़ाएगा, आपको अच्छी परसेंटेज के पास पहुंचाएगा और आपको पास भी करवाएगा। तो देखो यहाँ पे मैकेनिक्स में बात करने वाले हैं, यांत्रिकी में बात करने वाले हैं सबसे पहले यूनिट नंबर फोर्थ की। बिल्कुल सटीक क्वेश्चन बताऊंगा। न्यूमेरिकल तो देखो आपके पास कहीं से भी पूछे जा सकते हैं, आपको केवल पिछले साल के न्यूमेरिकल्स देखने हैं, एक दो साल के, वो टॉपिक से रिलेटेड, क्योंकि न्यूमेरिकल्स का तो कोई छोर नहीं है, कुछ भी पूछे जा सकते हैं। लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि कहां से क्वेश्चन हिट होने वाले हैं और दो चार न्यूमेरिकल्स भी उसमें बताऊंगा। तो सबसे पहले बात करने वाले हैं यूनिट नंबर फोर्थ की। अब देखो यूनिट नंबर फोर्थ में क्या है, यूनिट नंबर फोर्थ में दो भाग हैं, एक तो है ड्राइवन हार्मोनिक ऑसिलेशन और एक हमारे पास है कपल्ड ऑसिलेशन। ये दो पार्ट हैं। अब देखो, जिसको ज्यादा रिस्क लेना ही नहीं है वो एक काम कर सकता है, या तो आप ये वाला पार्ट पढ़ लीजिए या आप ये वाला पार्ट पढ़ लीजिए, आपको जो सिंपल लगता है वो पार्ट पढ़ लीजिए। या तो आप ये ड्राइवन हार्मोनिक ऑसिलेशन पढ़ लीजिए या कपल्ड ऑसिलेशन पढ़ लीजिए, युग्मित दोलक जिसको बोलते हैं। एक क्वेश्चन आपके पास इसमें से आएगा, एक इसमें से आएगा, और करना कितना है, एक है। जब आपको करना एक क्वेश्चन है तो आप ये पूरी यूनिट क्यों पढ़े, आप केवल एक भाग पढ़िए, एक भाग में से आपको एक पूरा क्वेश्चन मिल जाएगा, दूसरा भाग पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। अब बात आती है कि यहाँ पे मोस्ट क्वेश्चंस की, इस यूनिट में क्वेश्चन कौन-कौन से मोस्ट होने वाले हैं, तो मैं वो आपको बताने वाला हूँ। देखिए, सबसे फेवरेट क्वेश्चन है युग्मित दोलक, कपल्ड ऑसिलेशन। युग्मित दोलक क्या होते हैं, एक क्वेश्चन कंपलसरी आएगा, हंड्रेड वन परसेंट आएगा युग्मित दोलक से। कपल्ड ऑसिलेशन क्या होते हैं ये ही पूछ सकता है, बार बार पूछा गया है, इसके एग्जाम्पल समेत पूछा गया है। तो आपको क्या करना है, युग्मित दोलक आपको रट लेना है अच्छे से, ठीक है, और इसके एग्जाम्पल्स आपको रट लेने हैं। देखो, सबसे पहले जो मोस्ट क्वेश्चंस है वो मैं बता रहा हूं। इसके बाद आपको एक प्रणोदित दोलक, प्रणोदित दोलक, ये ड्राइवन जो ऑसिलेशन होता है, ये आपको पढ़ना है। इसका जो समीकरण होता है, इंटीग्रेशन इक्वेशन होता है, सॉरी डिफरेंशियल इक्वेशन होता है, वो आपको पढ़ना है, इसका सॉल्यूशन करना है। आप अगर ये यूनिट पढ़ रहे हो तो मैं ये कह सकता हूं कि या तो युग्मित दोलक या प्रणोदित दोलक, इनमें से एक क्वेश्चन कंफर्म है, और हो सकता है दोनों भी आ जाए क्योंकि दोनों अथवा वाले भाग में है। क्लियर है? ठीक है, ये क्वेश्चन आपको दोनों पढ़ने हैं, आपको ये क्वेश्चन तैयार हो गया आपका एक यूनिट का। अब इसके बाद एक आपको एलसीआर परिपथ क्या है वो आपको पढ़ना है, ठीक है। इसके अलावा देखिए मैंने क्वेश्चंस जो छाटे हैं वो मैं आपको और बता देता हूं।
एक एलसीआर परिपथ में, या आप बोल सकते हो समानांतर अनुनादी परिपथ में, समानांतर अनुनादी परिपथ में अनुनाद, अनुनादी परिपथ में अनुनाद क्या है, परिपथ में अनुनाद क्या है, परिपथ में अनुनाद क्या है। ये रेजोनेंस जो है ना, एक क्वेश्चन रेजोनेंस का छोटा क्वेश्चन आ सकता है कि रेजोनेंस क्या है। ये अनुनाद जो है ना वो कई जगह पूछा जाता है, केमिस्ट्री में भी बहुत आता है, फिजिक्स में भी आ गया अनुनाद। तो ये जो अनुनाद है वो आपके पास यहाँ पर पूछा जा सकता है, किसी भी स्थिति दे सकता है, कंडीशन दे सकता है, बहुत फेवरेट क्वेश्चन है। और इसकी समांतर, समानांतर जो अनुनादी है इसकी, इसको कंपेयर करवा सकता है, किसको, श्रेणी क्रम से कंपेयर करवा सकता है कि इसको कंपेयर करो किससे, श्रेणी क्रम से, यानी कि सीरीज और पैरेलल दोनों को कंपेयर करवा रहा है। ये क्वेश्चन आपके पास आपको पढ़ना है, या फिर मतलब इन दोनों में डिफरेंस भी पूछ सकता है। क्लियर है। इसके बाद एक क्वेश्चन आपको मैं, अ, बताता हूं। एक है द्वियुग्मित दोलित्र का समीकरण, इसका इक्वेशन इतना मोस्ट नहीं है लेकिन फिर भी आपको पढ़ना है, ठीक है। ये कई तरीके से पूछा जाता है, द्वियुग्मित पूछ सकता है, दो युग्मित पूछ सकता है, मतलब डबल कपल्ड, और यानी कि ये दोलकों की गति, सरल आवर्त गति दोलक भी पूछ सकता है, दो युग्मित सरल आवर्ती दोलकों की गति समझाइए। तो ये किसी भी तरीके से पूछ सकता है, कई तरीके हैं इसको पूछने के, घुमा फिराकर भी पूछ सकता है। तो ये जो, जो क्वेश्चन है, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये कई तरीके से पूछे जा सकते हैं घुमा फिरा के। और इनसे रिलेटेड एक, आ, वो भी पूछ सकता है न्यूमेरिकल, ठीक है। तो जैसे एक न्यूमेरिकल मैं आपको बताता हूं, मेरे पास है कि दो सरल लोलकों को एक के नियतांक की स्प्रिंग से युग्मित किया गया है, इस युग्मित लोलक की गति का समीकरण लिखिए, ऐसे भी ये पूछ सकता है। तो इसमें भी यही आएगा द्वियुग्मित दोलित्र वाला। क्लियर है। तो ये क्वेश्चन आ जाएंगे। तो ये हमने किसकी बात की है, फोर्थ यूनिट की बात की है। और एक आप देखना चाहो तो अर्धशक्ति बिंदु देख लीजिएगा, देखना चाहो तो, नहीं तो कोई बात नहीं है। तो ये बात किसकी हो गई, फोर्थ यूनिट की बात हो गई। किसकी बात हो गई, फोर्थ यूनिट की बात हो गई। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा आपको करना क्या है। और अगर आप ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहते हो, आप सोचते हो कि हमें तो अच्छे से पढ़ना है, तो फिर आप जो मैंने दो भाग बताए हैं उनमें से एक भाग आप पढ़ लेना। क्लियर है। अब हम यहाँ पे बात करने वाले हैं किसकी, अब हम बात करने वाले हैं यूनिट नंबर थर्ड की। किसकी? यूनिट नंबर थर्ड की। थर्ड यूनिट तैयार करते हैं। सबसे पहले फोर्थ तैयार करना आप। अब यूनिट नंबर थर्ड में दो भाग हैं, एक तो है मोशन अंडर सेंट्रल फोर्स, ये इसका पहला भाग है जिसमें से एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। और उसके बाद दूसरा भाग जो है ना वो है damped harmonic oscillation, harmonic oscillation, ये हमारे पास दूसरा पार्ट है, दूसरा भाग है। तो दो क्वेश्चन आएंगे, तो उम्मीद करता हूं कि एक क्वेश्चन इसमें से पूछा जाएगा, एक क्वेश्चन इसमें से पूछा जाएगा, ज़्यादा चांस यही होते हैं। तो आपको, आप एक काम कीजिए, आप तो देखो कुछ भी आए आप एक भाग तैयार करके रखिए अच्छे से, चाहे आप ये वाला पार्ट तैयार कर लीजिए, चाहे आप ये वाला पार्ट तैयार कर लीजिए, एक ही बात है। इतना ज़्यादा तो आप कहाँ तक पढ़ोगे, मुझे नहीं लगता अब एग्जाम टाइम में पढ़ा जाएगा। जिसने पहले से पढ़ा हुआ है उसकी तो चलो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो अब पढ़ने वाला है उसको एक पार्ट, उसको तो पहले हम पास करवा रहे हैं ना यार, पास करवाने की, क्योंकि नहीं तो वो कहेगा कि फिर लोकेश सर किस काम किया, पास ही नहीं करवा रहे। तो, तो एक भाग आपको पढ़ना है, क्लियर है। अब आप कहोगे सर मोस्ट क्वेश्चंस, ठीक है भाई, इसके भी मोस्ट क्वेश्चंस बताते हैं। तो मैंने जो लिख रहे हैं वो मैं आपको बताता हूँ। मोस्ट क्वेश्चन यूनिट नंबर तीन की बात कर रहे हैं हम। तो देखो यूनिट नंबर तीन जैसे ही आपके पास आ जाए ना, यूनिट नंबर तीन जैसे ही आपके पास आ जाए, आपको सबसे बढ़िया क्वेश्चन मैं आपको बता दूं, केपलर के नियम, केपलर के नियम, केपलर्स लॉ रट लो, केपलर के नियम आप रट लीजिए, कहीं छोड़ना ही मत केपलर के नियमों को। क्यों? रीजन क्या है? रीजन ये है कि ये जो केपलर का नियम इतनी बार आया है, जितनी बार <laughs> एग्जाम भी नहीं हुआ होगा, सॉरी मजाक कर रहा था, लेकिन केपलर के नियम, केपलर का जो सेकंड लॉ है, द्वितीय नियम, तो इतनी बार पूछा गया है। और केपलर के नियम कुछ ना कुछ इसमें से पूछा जाता है केपलर के नियम में से। तो अगर आप मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस की खोज में हो तो केपलर के नियम को तो छोड़ना ही मत। केपलर का नियम इतनी बार पूछा गया है, रट के रख लो केपलर का नियम, ठीक है, मैं कह रहा हूं तो रट के रख लो। इसके बाद केपलर के नियम आप कर लोगे, उसके बाद क्या है, एक क्वेश्चन है, देखो ये वाली जो बात है ना, ये तो आपका पर्सनल मैटर है, आप करना चाहते हो तो नहीं, मोस्ट क्वेश्चन मैं अलग से बता रहा हूं। एक आपके पास है अवमंदित सरल आवर्ती दोलक, अवमंदित सरल आवर्ती दोलक, ये डैम्प्ड हार्मोनिक ऑसिलेशन, ये वाला क्वेश्चन भी है, ये वाला क्वेश्चन भी आपको तैयार करना है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो मोस्ट क्वेश्चंस की श्रेणी में इसे भी हम रखेंगे, छोड़ नहीं सकते, ठीक है। इसके अलावा ये जो सरल आवर्ती दोलक है ना, इसकी समीकरण, इसकी ध्यान रखना, इसकी इक्वेशन भी याद रखना, कई बार इक्वेशन इक्वेशन पूछ लेता है। इसकी समीकरण लिखी है, इसको सोल्व कीजिए, वो पूछ लेता है, तो वो भी आपको याद रखना है। और छोटी छोटी सी चीज़ें देखो, छोटे छोटे से जो क्वेश्चन है वो आपके एग्जाम में आने लायक है, वो आपसे कई बार पूछा, जो फर्स्ट क्वेश्चन मैंने आपको बताया था छोटे क्वेश्चन आते हैं, उनमें छोटी छोटी चीज़ें पूछ लेता है, जैसे सरल आवर्ती दोलक किसे कहते हैं, दो लाइन में बताओ। इसके अलावा कोणीय संवेग संरक्षण का नियम, एंगुलर मोमेंटम वाला जो है, law of conservation of angular momentum, कोणीय संवेग संरक्षण का नियम, ये आपके छोटे क्वेश्चन में पूछ सकता है, एक नंबर डेढ़ नंबर में, तो इसका आप ध्यान रखना। और ये देखो, ये जो मैं बता रहा हूँ ना, इसमें से छोटे क्वेश्चंस भी आ सकते हैं, बड़े भी आ सकते हैं, क्लियर है। एक आप है ना इसमें आ, एक काम करना, एक क्वेश्चन और बताता हूँ, विश्रांति काल। विश्रांति काल, विश्रांति काल से आप क्या समझते हो, विश्रांति काल क्या है, ये आपको पढ़ना है। इसको और भी कई नाम से जाना जाता है, इसको विशेषता गुणांक आ जाए तो भी कुछ ऐसा ही करना है आपको, विशेषता गुणांक, ये एक दूसरे से रिलेटेड है, ठीक है। एक क्वेश्चन आपको अलग से बताता हूं मैं, गति के समीकरण तो आपको पढ़नी है, कण की गति के समीकरण। एक है, एक क्वेश्चन मैं आपको बताता हूं, आपको सिद्ध करना है, सिद्ध कीजिए। देखो पूरा मैं लिखूंगा, आपका टाइम वेस्ट होगा, आपके एग्जाम में आपको पढ़ना भी है, इसलिए पूरा लिखने के बजाय हाँ, छोटा लिख रहा हूं। सिद्ध कीजिए कि स्वैच्छिक, स्वैच्छिक कूप में लघु विस्थापन के लिए, लघु विस्थापन के लिए कण की गति सरल आवर्त होती है, कण की गति सरल आवर्त होती है, कण की गति सरल आवर्ती होती है। ये है, देख लेना, मैं जल्दी जल्दी में लिख रहा हूँ इसलिए आप हैंडराइटिंग आपको पता नहीं समझ में आ रही है नहीं आ रही, तो ये भी एक क्वेश्चन हो गया, ठीक है। विश्रांति काल तो आपको देखना ही है। एक क्वेश्चन और है, most important, very very important, Rutherford, Rutherford प्रकीर्णन। इस यूनिट में अभी तो देखो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूं, लेकिन अभी very very most important questions भी आपको लगा दूंगा, ठीक है। एक आपको केंद्रीय बल, सेंट्रल फोर्स, सेंट्रल फोर्स क्या है, केंद्रीय बल क्या है, इसके बारे में आपको बताना है। इनकी विशेषताएं क्या होती है, एग्जाम्पल आपको पढ़ लेना। ये छोटे क्वेश्चन में भी आता है, ठीक है। एक अप्रसंवादी दोलक, अप्रसंवादी दोलक क्या होता है, अप्रसंवादी दोलक के बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है। और इसका आवर्तकाल का जो व्यंजक निकलता है वो आपको निकालना है, क्लियर है। और क्वेश्चन ये है। अब देखो एक ये देखो ये क्वेश्चन हो गए, मैंने ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बताए हैं, कम से कम बताए हैं। एक आप है ना रॉकेट की गति, रॉकेट की गति भी आप इसमें ऐड कर लेना। अब आप कहोगे सर आपने इतने सारे क्वेश्चन बता दिए, बताएँ क्योंकि है। अब देखो यहाँ पे से सबसे जो मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है ना वो है केपलर का नियम। एक है अवमंदित सरल आवर्ती दोलक और एक है विश्रांति काल, ये सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है तीसरा। उसके बाद एक ये चौथा रदरफोर्ड प्रकीर्णन और ना, और अप्रसंवादी दोलक। अगर आप इन बाकी के टॉपिकों को भी छोड़ दो तो ये एक दो तीन चार, ये चार टॉपिक सबसे इंपॉर्टेंट है जिनमें से आपका क्वेश्चन आ सकता है और न्यूमेरिकल भी आ सकता है। अब आप कहोगे आपने छोटे छोटे टॉपिक बताए, देखो ये जो केंद्रीय बल क्या है, छोटी छोटी डेफिनेशन है ना, जब आप इन यूनिटों को तैयार कर रहे हो वहां पे आप जो टॉपिक दिए हुए हैं ना आपको, उनमें छोटी छोटी डेफिनेशन देख लो, छोटी छोटी डेफिनेशन देख लो, जैसे केंद्रीय बल क्या होते हैं, रदरफोर्ड प्रकीर्णन से आप क्या समझते हैं, सरल आवर्ती दोलक गति क्या होती है। मैं पता है क्यों बता रहा हूं, क्योंकि ये छोटे छोटे क्वेश्चन ही आपका पहला वाला क्वेश्चन अटेम्प्ट करवा सकते हैं। जो पहला वाला क्वेश्चन आएगा आपका लगभग, अ, नौ नंबर का, जिसके तैंतीस नंबर का पेपर होता है उसके नौ नंबर का आता है, जिसके पचास नंबर का पेपर होता है उसके दस नंबर का आता है। तो उसमें छोटे छोटे कम से कम नौ दस क्वेश्चन आते हैं। अब मान लीजिए अब उन नौ में से अगर आपको तीन या चार भी मिल गए तो क्या बुराई है। और तीन या चार क्वेश्चन जो है ना आपको बस वन लाइनर मिलेंगे, दो दो तीन तीन लाइन के। तो उनमें ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं जैसे केंद्रीय बल क्या है, जड़त्व आघूर्ण क्या है, जो भी आप फिजिक्स में पढ़ रहे हो कुछ भी, ठीक है। या फिर आप ना एक काम करना, छोटे क्वेश्चन तैयार करने ना, जब आप पढ़ रहे हो यूनिट तो वहां पे जो छोटे छोटे फॉर्मूले दे रखे हैं, छोटे छोटे, जैसे, अ, कोणीय संवेग का नियम, कोणीय विस्थापन का नियम, छोटे छोटे से जो फॉर्मूले है ना, पूरी समीकरण याद करने के लिए नहीं बोल रहा, जो समीकरण के लास्ट में जो सॉल्यूशन होता है वो छोटे छोटे से फॉर्मूले होते हैं, उनको आपको रट लेना है, क्योंकि उसमें आपको कोई सोल्व नहीं करना, आपको कोई डेरिवेशन नहीं करवा रहा, कोई इंटीग्रेशन नहीं करवा रहा, कोई डिफरेंशियल नहीं करवा रहा, वो आपको छोटे छोटे से टॉपिक देगा, है ना। तो ये तो कई बार पूछा गया है केंद्रीय बल क्या है एक नंबर का, अप्रसंवादी दोलक क्या है, एक नंबर में पूछ लिया, डेफिनेशन बस। क्या बुराई है यार, फ्री के नंबर है, पहला वाला क्वेश्चन जो है फ्री के नंबर है, अगर क्वेश्चन मिल जाते हैं तो। ये बात किसकी हो गई, थर्ड यूनिट की हो गई। बिल्कुल देखो, बिल्कुल बिल्कुल सारी चीजें मैं आपको बताने वाला हूं। और एक बात और, क्या देखो मैं YouTube तो चलाता हूं, साथ में मैंने जो अपना टेलीग्राम चैनल बनाया है, कौन सा, kws classes, मैं चाहता हूं आप उसको भी ज्वाइन करें, क्योंकि आने वाले टाइम में और कुछ एग्जामों में मैं सोच रहा हूं वहां पे पीडीएफ डाला करूं सीधे, तो ऐसा कोई चार्ज नहीं लग रहा, टेलीग्राम को ज्वाइन करने के लिए चार्ज नहीं लग रहा। कई पूछते सर चार्ज लगेगा, चार्ज कुछ भी नहीं है टेलीग्राम को ज्वाइन करने का। टेलीग्राम है, फेसबुक पेज है, आप इसको ज्वाइन कीजिए, आपको नॉलेज मिलती रहेगी। नॉलेज की कमी कभी नहीं आने दूंगा, लोकेश सर है तो नॉलेज की कमी कभी नहीं आने देंगे, क्योंकि हमारे चैनल का नाम भी है kws, नॉलेज वाला स्टेशन। अब हम बात करने वाले हैं यूनिट नंबर सेकंड की। यूनिट नंबर सेकंड की, तो यूनिट नंबर सेकंड में अब आपके पास दो भाग हैं, दो भाग हैं, कौन कौन से, एक तो है सेंटर ऑफ मास, वाह भाई वाह। अब देखो छोटे छोटे क्वेश्चन आते कहां से हैं। अब आपसे ये सेंटर ऑफ मास, द्रव्यमान केंद्र, आपसे पूछ ले द्रव्यमान केंद्र क्या होता है, आधा नंबर एक नंबर का क्वेश्चन पूछ लिया। ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, आपको आने वाले टाइम में बहुत फायदा मिलने वाला है, ठीक है। छोटे छोटे टॉपिक, केंद्रीय द्रव्यमान क्या है, द्रव्यमान केंद्र क्या है, छोटा सा क्वेश्चन एक नंबर का पूछ लिया, क्या है, डेफिनेशन लिखनी है। तो घबराते क्यों यार, छोटे क्वेश्चनों में आप इतना ध्यान मत दो कि छोटे क्वेश्चन हमको करने हैं। आप जब बड़े क्वेश्चन तैयार करोगे ना, आप बड़ी बड़ी यूनिटों में से तैयार करोगे तो छोटे क्वेश्चन आपके ऑटोमेटिकली तैयार हो जाएंगे। नौ में से लगभग चार या पांच तो हो जाएंगे यार, और चार पांच नंबर मिल रहे हैं नौ में से दस में से, तो क्या बुराई है, बुराई है कुछ? मुझे नहीं लगता कोई बुराई है। तो तैयार कीजिएगा। तो यहाँ पे थर्ड यूनिट जो है ना वो है सेंटर ऑफ मास और रिजिड बॉडी। अब यहाँ पे मैं ये नहीं बोल रहा कि आप दोनों तैयार करो, या तो आप सेंटर ऑफ मास वाला भाग तैयार कर लो, या उसमें रिजिड बॉडी के बाद जो टॉपिक दिए हुए हैं ना वो तैयार कर लो, ठीक है। रिजिड बॉडी के बाद तैयार करोगे आपके लिए फायदा रहेगा। तो अब इसके मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा, ज्यादा टाइम नहीं लेंगे हम। तो सेंटर ऑफ मास में हम सबसे पहले बात करने वाले हैं रॉकेट किस सिद्धांत पर काम करता है, रॉकेट किस सिद्धांत पर काम करता है, रॉकेट सिद्धांत।
ये रॉकेट सिद्धांत, यार रॉकेट से एक क्वेश्चन तो आएगा, मेरा दिल कहता है, मेरा मन कहता है रॉकेट तो आएगा, रॉकेट तो चलेगा यार, रॉकेट तो चलेगा, रॉकेट लगा के हवा में उड़ा देंगे, पेपर हवा में उड़ा देना है, ठीक है। और उसका जो रिलेशनशिप है वो ज्ञात कर लेना। एक है पुरस्सरण गति, पुरस्सरण गति से आप क्या समझते हो? कई बार ऐसा होता है रॉकेट सिद्धांत में आपको पूछ लेता है, छोटे क्वेश्चनों में भी पूछ लेता है, उसका समीकरण लिखो, ओनली समीकरण, ओनली समीकरण लिखो, उसके नंबर मिल जाते हैं आपको, ठीक है। तो रॉकेट सिद्धांत, उसका समीकरण, एक पुरस्सरण गति, लट्टू की गति, लट्टू की जो गति है, या तो आपसे पूछ लेगा लट्टू की गति या लट्टू की पुरस्सरण गति, किसी भी नाम से आपको पूछ सकता है। तो बनाया ना, एक क्वेश्चन, मोस्ट क्वेश्चन है ये दोनों, ध्यान रखना। एक क्वेश्चन आपके पास है कि नियत संरक्षी बल क्षेत्र में, नियत संरक्षी बल क्षेत्र में क्या कीजिए, क्षेत्र में एक कण की सरल रेखीय गति, एक कण की सरल रेखीय गति को बताइए, सरल रेखीय गति को बताइए, कण की सरल रेखीय गति को बताइए। ये आपके पास पूछ सकता है, कई तरीके से पूछ सकता है। इसके अलावा देखो संरक्षी और असंरक्षी बल, कितना बढ़िया क्वेश्चन है, संरक्षी व असंरक्षी बल। मैं ये नहीं कहता कि ये क्वेश्चन आपके बड़े क्वेश्चनों में मिलेगा, लेकिन मैं ये कहता हूं कि ये छोटे क्वेश्चनों में आने की संभावना है। आपसे पूछ सकता है संरक्षी बल क्या होता है, असंरक्षी बल क्या होता है, आपसे पूछ सकता है, बिल्कुल पूछ सकता है एग्जाम में, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्लियर है? सॉरी, ये जो संरक्षी बल वाला मैंने आपको क्वेश्चन बताया है, ये, अ, आप सेकंड यूनिट में मत पढ़िए, ये आपके पास फर्स्ट यूनिट का क्वेश्चन है, है ना। मैंने सेकंड यूनिट फर्स्ट यूनिट का बता दिया, तो ये आपके फर्स्ट यूनिट में काम आएगा, है ना। तो ये सेकंड यूनिट का नहीं है, सेकंड यूनिट का मत समझना इसे, गलती हो गई। इसके अलावा कार्य ऊर्जा प्रमेय, चलो छोड़ो यार, छोटे क्वेश्चन छोड़ो, सीधे सीधे पूछता है तो आप कर दोगे। द्रव्यमान केंद्र निर्देश तंत्र, द्रव्यमान जो मैं बोल रहा हूँ ना वो भी बात ध्यान से सुनता रहना छोटे क्वेश्चनों में। द्रव्यमान केंद्र से आप क्या समझते हो, छोटा क्वेश्चन क्लियर है? छोटे छोटे क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ।
और एक क्वेश्चन मैं आपको बताता हूं, जड़त्वीय गुणांक क्या होते हैं। जड़त्वीय गुणांक क्या होते हैं, जड़त्वीय गुणांक क्या होते हैं, ये मैं आपको बात बता रहा हूं, जड़त्वीय गुणांक क्या होते हैं। इसके अलावा आपको जड़त्वीय गुणांक ज्ञात करवा सकता है और इनका व्यंजक डेरिवेटिव, इनका व्युत्पन्न करवा सकता है। जड़त्वीय गुणांक क्या होता है ये आपसे पूछ सकता है। और न्यूमेरिकल तो आपके पास आ ही सकते हैं, जैसे सिद्ध करने वाले, सिद्ध करने वाला क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूं, आप लिख लेना, मैं लिखूंगा बहुत टाइम लगेगा, कि सिद्ध कीजिए कि किसी कण तंत्र का किसी बिंदु ओ के सापेक्ष कोणीय संवेग उस बिंदु ओ के सापेक्ष द्रव्यमान केंद्र के कोणीय संवेग तथा द्रव्यमान केंद्र के सापेक्ष कण तंत्र के कोणीय संवेग के सदिश योग के तुल्य होता है। न्यूमेरिकल है, मैंने लगाया था, ऐसे ही लगा दिया, मोस्ट ये पहले आया हुआ है, देखना मत देखना, कोई दिक्कत नहीं है। इतने ही क्वेश्चन है, इसमें आपको उम्मीद करता हूँ इसमें से मिल जाएगा। रॉकेट सिद्धांत, प्रसरण गति, जड़त्वीय गुणांक, इनमें से एक क्वेश्चन आपको मिलना चाहिए यार, मेरे हिसाब से तो मिलना चाहिए। और छोटे-छोटे क्वेश्चन है आपको वो द्रव्यमान केंद्र निर्देश वगैरह वो उसमें मिल जाएंगे। क्लियर है। अब बात करते हैं फर्स्ट यूनिट के, किसकी बात करते हैं, फर्स्ट यूनिट की बात करते हैं। तो मैं आपको पहले ही बता दूं, ये जो क्वेश्चन मैंने लिखा था ये फर्स्ट यूनिट का था। अब यूनिट फर्स्ट की बात करने वाले हैं। अब यूनिट फर्स्ट में क्या करना है आपको, मैं आपको बताता हूं। एक तो आपके पास पार्ट है physical law, physical law and frame reference, ये वाला। एक आपके पास है कोरियोलिस, कोरियोलिस फोर्स। ये देखो कोरियोलिस फोर्स तो नाम लिखते ही आप इसको मोस्ट लगा लेना। और एक है कंजर्वेटिव फोर्सेज, तीन पार्ट इसमें यार, दो नहीं है यार। कंजर्वेटिव फोर्स, मैं कहता हूँ आपका जो मन करे ना, आप या तो ऊपर के दो भाग तैयार कर लीजिए या आप नीचे के दो भाग तैयार कर लीजिए, हमेशा सेफ रहोगे। ठीक है, तीसरा भाग छोड़ दीजिए, लेकिन कभी भी ऐसे मत करना आपने ये वाला भाग पढ़ लिया, ये वाला भाग पढ़ लिया, ऐसे मत करो। आप या तो ये वाला भाग पढ़ लो, कोरियोलिस फोर्स तो आपको पढ़ना है, सीधी सी बात है। अब उसके साथ आप ये वाला भाग पढ़ लो चाहे ये वाला भाग पढ़ लो, आपकी मर्जी है। अब इसके मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस की बात आती है तो मैं आपको सबसे पहला क्वेश्चन जो है ना वो यही है, क्या, कोरियोलिस फोर्स। सबसे पहला नाम से ही कोरियोलिस बल से आप क्या समझते हैं? कोरियोलिस बल कुछ ना कुछ तो आएगा, मेरा मन कहता है बड़ा क्वेश्चन आएगा, लेकिन बड़ा नहीं आया तो छोटा तो आएगा। तो कोरियोलिस बल क्या होता है इसके बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है। कोरियोलिस बल, कोरियोलिस त्वरण, एसिलरेशन पूछे। इसके अलावा फोकोलोलक, फोको पेंडुलम जो है इसके बारे में आपको पढ़ना है। छोटा क्वेश्चन बताऊं, छोटा क्वेश्चन, जड़त्वीय व अजड़त्वीय निर्देश तंत्र क्या है? जड़त्वीय व अजड़त्वीय निर्देश तंत्र क्या है? निर्देश तंत्र, निर्देश तंत्र क्या है ये आपको पढ़ना है। जड़त्वीय अजड़त्वीय निर्देश तंत्र क्या है, ये फोकोलोलक आप पढ़ोगे, ठीक है। इसके अलावा गैलीलियन रूपांतरण, गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन, हिंदी में लिख रहा हूँ लेकिन अगर कोई इंग्लिश मीडियम का है तो वो समझ जाना, और अगर समझ में नहीं आता है तो सिलेबस देख लेना, और सिलेबस देख के नहीं आता तो मेरे जो फ़ोन नंबर है, कॉन्टैक्ट नंबर है, वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, या आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, मुझे व्हाट्सअप कर सकते हो, तो वहाँ पे मैं आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर दूंगा। क्लियर है? इसके अलावा गैलीलियन रूपांतरण हो गया हमारे पास, इन दोनों में से कोरियोलिस बल और गैलीलियन रूपांतरण, इनमें से क्वेश्चन आता है, ठीक है। गैलीलियन रूपांतरण के अंतर्गत संवेग संरक्षण का नियम पूछता है, क्लियर है। और क्वेश्चन मैं आपको बताता हूं, कोरियोलिस बल हो गया, एक अपकेंद्रीय बल, अपकेंद्रीय बल सेंट्रीफ्यूजल फोर्स, ये अपकेंद्रीय बल आप पढ़ लेना, बड़े छोटे कहीं तो आएगा ही यार। न्यूमेरिकल्स नहीं बता रहा, लेकिन न्यूमेरिकल्स जो आएंगे ना इससे रिलेटेड ही आएंगे यार, इससे रिलेटेड आएंगे। और ये पहला क्वेश्चन ये है, ये देख लेना, संरक्षी है संरक्षी बल। और, और तो मैं आपको क्या बताऊं, आप खुद समझदार हो। देखो मैंने आपको बता दिया कि एक एक पार्ट, दो में से एक एक पार्ट आपको पढ़ना है। तो यहाँ पे भी देखो ये क्वेश्चंस हो गए हमारे पास, कोरियोलिस बल, फोकोलोलक, अपकेंद्रीय बल, गैलीलियन रूपांतरण, ये चार टॉपिक है, एक दो तीन चार। वैसे तो मैंने पांच टॉपिक बताए हैं, लेकिन अगर आप ये पांच टॉपिक पढ़ लेते हो ना तो इनमें से आपको हंड्रेड वन परसेंट मिल जाएगा क्वेश्चन। और यार न्यूमेरिकल तो देखो, न्यूमेरिकल तो कहीं से भी बना सकता है, इतने साल के क्वेश्चन आए हुए हैं आपके पास, इतनी सारी बुक है, सी बी एच है, आर बी डी है, भागचंदानी है, किसी भी बुक में से उठा के क्वेश्चन रख सकता है, जे पी एच है।
तो उसकी हम कह नहीं सकते। आप दो तीन साल के क्वेश्चन अगर आपको मिलते हैं तो आप वो ट्राई करके देख लेना, या आपके पास जो भी है, नहीं तो ये क्वेश्चन आप पढ़ोगे तो आपका काम हो जाएगा। क्लियर है? और अब बात करते हैं पहले वाले क्वेश्चन की। देखो मैं बीच बीच में आपको बताता रहा। अब देखो, अब जब आप इतना पढ़ लोगे, अब जब आप इतना पढ़ लोगे तो सीधी सी बात है कि इनमें से तीन चार क्वेश्चन तो छोटे मिल भी जाएंगे, तीन चार क्वेश्चन एक एक लाइन के मिलेंगे नहीं क्या? जैसे मान लीजिए ये पूछ लिया आप केंद्रीय बल क्या होता है एक लाइन का, बताइए। और फोकोलोलक इसकी कोई समीकरण पूछ ली, बताइए। तो वो आप निकालनी नहीं है, वो सीधा लिखनी है। तो अब आपको एक काम करना है, देखो एक काम करना है मेरे कहने से क्या कि जब आप कोई सी भी यूनिट तैयार कर रहे हो, आप कोई सा भी टॉपिक तैयार कर रहे हो, जो मैंने बताया वो कर लेना। उसके साथ आपको जो बाकी के टॉपिक है ना, जिनमें आपको छोटी छोटी लाइन है, वो आपको पढ़नी है। जैसे मान लीजिए कोई समीकरण है तो वो समीकरण का जो सबसे लास्ट वाला हल है ना, वो सीधा डायरेक्ट याद कर लेना, क्योंकि एग्जाम में ऐसे ही सीधा पूछा जाएगा। तो बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, लोकेश सर है तो क्या डर है, क्योंकि एग्जाम में आपका अच्छा जाने वाला है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये मैंने फिजिक्स का बड़ी मेहनत से तैयार करके क्वेश्चंस मैंने छाटे हैं, सेलेक्ट किए हैं, और इनको अगर आप पढ़ के जाओगे तो आपके बहुत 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 अच्छे नंबर आ जाएंगे। तो इसी के साथ मैं विदा लेता हूँ। नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे हम किसी नेक्स्ट पेपर की। धन्यवाद।